इस वीडियो में वर्ष 2024 में भारत रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा, साथ ही भारत रत्न से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं पूरी डिटेल्स में इस वीडियो में कवर किया जाएगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2024 में कितने लोगों को अब तक भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की गई है? तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, यानी कि दो लोगों को। अब तक दोस्तों वर्ष 2024 के लिए कुल दो लोगों को भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। वे दो लोग कौन हैं, चलिए जान लेते हैं। हाल ही में भारत सरकार ने बीजेपी के पूर्व दिग्गज नेता लाल कृष्ण आडवाणी जी को भारत रत्न देने का फैसला किया है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसका ऐलान ट्वीट कर किया है। इससे पहले जनवरी 2024 में केंद्र सरकार ने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर जी को भी भारत रत्न देने का ऐलान किया था। दोस्तों लाल कृष्ण आडवाणी जी और कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में पूरी डिटेल्स में जानेंगे, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चलिए अब जान लेते हैं कि अब तक कुल भारत रत्न पुरस्कार से कितने लोगों को सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब तक कुल भारत रत्न पुरस्कार से 50 लोगों को सम्मानित किया गया है। 2024 की भी डाटा बताई गई है दोस्तों अब तक की। दोस्तों इसी साल जनवरी 2024 में केंद्र सरकार ने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर जी के लिए उनचासवें भारत रत्न पुरस्कार की घोषणा की है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, प्रतिवर्ष भारत रत्न के लिए कितने लोगों को नामांकित किया जा सकता है? दोस्तों एक वर्ष में कितने लोगों को भारत रत्न से सम्मानित किया जा सकता है? तो दोस्तों कुल तीन, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। भारत रत्न के लिए सिफारिशें प्रधानमंत्री द्वारा राष्ट्रपति से की जाती है, जिसमें प्रति वर्ष अधिकतम तीन नामांकित व्यक्तियों को पुरस्कार दिया जाता है। भारत रत्न प्राप्तकर्ताओं को राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित एक सनद यानी कि प्रमाण पत्र और एक पीपल के पत्ते के आकार का पदक मिलता है। चलिए जान लेते हैं कि भारत रत्न पुरस्कार देने की शुरुआत कब से हुई, यानी कि इसकी स्थापना कब की गई और किसके द्वारा। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। भारत रत्न पुरस्कार की स्थापना 2 जनवरी वर्ष उन्नीस सौ चौवन को भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा की गई थी। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स को भी आप जरूर नोट कर लें। जनवरी उन्नीस सौ चौवन में घोषित मूल कानून में इस पुरस्कार को मरणोपरांत प्रदान करने की अवधारणा नहीं थी, लेकिन बाद में इस प्रतिष्ठित पुरस्कार की जनवरी उन्नीस सौ छियासठ के कानून में अंततः मरणोपरांत पुरस्कार देने का प्रावधान जोड़ा गया।
दोस्तों, पहला भारत रत्न से किसे सम्मानित किया गया था? तो भारत के डोमिनियन के अंतिम गवर्नर जनरल और तमिलनाडु राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री सी राजगोपालाचारी। इनके साथ दूसरे राष्ट्रपति और भारत के पहले उपराष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को और नोबेल पुरस्कार विजेता और भौतिकी विज्ञानी सीवी रमन जी को, जिन्हें उन्नीस सौ चौवन में इन तीनों को ही एक साथ सम्मानित किया गया था। तो पहले भारत रत्न प्राप्तकर्ता कौन थे, आप जरूर नोट कर लें इन सभी को। सचिन तेंदुलकर जी एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको भारत रत्न प्राप्त हुआ था और वह भारत रत्न प्राप्त करने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति भी है। तो इस पॉइंट को भी आप जरूर नोट कर ले। चलिए अब जान लेते हैं कि भारत रत्न पुरस्कार क्या है पूरे डिटेल्स में। भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। यह सम्मान राष्ट्रीय सेवाओं के लिए दिया जाता है। इन सेवाओं में कला, साहित्य, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा और खेल शामिल है। भारत रत्न की स्थापना 2 जनवरी वर्ष उन्नीस सौ चौवन में भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा की गई थी। भारत रत्न का स्वरूप कैसा है? तो इस पदक का डिजाइन तांबे के बने पीपल के पत्ते पर प्लेटिनम का चमकता सूर्य बनाया गया है, जिसके नीचे चांदी में लिखा रहता है भारत रत्न और पीछे की तरफ भारत का प्रतीक चिन्ह उभरा हुआ है और देवनागरी लिपि में सत्यमेव जयते अंकित है। दोस्तों, यह श्वेत फीते के साथ गले में पहना जाता है। चलिए जान लेते हैं भारत रत्न से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स को। भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली गायिका एम एस सुब्बुलक्ष्मी जी है, जिन्हें वर्ष 1988 में यह सम्मान दिया गया था। आमतौर पर भारत में जन्मे नागरिकों को ही भारत रत्न से सम्मानित किया जाता है, लेकिन मदर टेरेसा और दो गैर भारतीयों, पाकिस्तान के खान अब्दुल गफ्फार खान और दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला जी को भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उनचासवें भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित होने वाले कर्पूरी ठाकुर जी किस राज्य से संबंधित है? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, बिहार राज्य से संबंधित है कर्पूरी ठाकुर जी। चलिए जान लेते हैं कर्पूरी ठाकुर जी के बारे में पूरे डिटेल्स में। कर्पूरी ठाकुर जी बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी नेता थे। राष्ट्रपति कार्यालय की ओर से कर्पूरी ठाकुर जी के जयंती से एक दिन पहले 23 जनवरी 2024 को भारत सरकार ने उन्हें मरणोपरांत भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित करने की घोषणा की है। कर्पूरी ठाकुर जी का जन्म 24 जनवरी 1924 को हुआ था। ये भारत के स्वतंत्रता सेनानी, शिक्षक, राजनीतिज्ञ और बिहार राज्य के दूसरे उप मुख्यमंत्री तथा दो बार मुख्यमंत्री बिहार के बन चुके हैं। अपनी लोकप्रियता के कारण इन्हें जननायक कहा जाता है।
उन्नीस सौ सतासी में खान अब्दुल गफ्फार खान जी को, उन्नीस सौ अट्ठासी में मरुदूर गोपालन रामचंद्रन जी को, 1990 में डॉक्टर नेल्सन मंडेला जी को और वी आर अंबेडकर जी को सम्मानित किया गया है। वहीं उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन लोगों को सम्मानित किया गया है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, राजीव गांधी और मोरारजी देसाई जी को। उन्नीस सौ बिरानवे में सत्यजीत रे को। दोस्तों उन्नीस सौ बिरानवे में तीन लोगों को सत्यजीत रे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद और जे आर डी टाटा जी को भी सम्मानित किया गया है। उन्नीस सौ संतानवे की बात की जाए तो तीन लोगों को सम्मानित किया गया है, गुलजारी लाल नंदा, अरुणा आसिफ अली और doctor A P J Abdul Kalam ji को। उन्नीस सौ अंठानवे में एम एस सुब्बुलक्ष्मी और चिदम्बरम सुब्रमण्यम जी को। उन्नीस सौ निन्यानवे में किन्हें किन्हें सम्मानित किया गया है आप जरूर नोट कर ले। वहीं 2001 में उस्ताद बिस्मिल्लाह खान और लता दीनानाथ मंगेशकर जी को। 2008 में पंडित भीमसेन जोशी, 2014 में सी एन राव और सचिन तेंदुलकर जी को। 2015 में अटल बिहारी वाजपेयी और मदन मोहन मालवीय जी को। वहीं वर्ष 2019 में तीन लोगों को सम्मानित किया गया है, नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका और प्रणब मुखर्जी। दोस्तों प्रणब मुखर्जी जी भारत के कितने नंबर के राष्ट्रपति थे, आप कमेंट कर इसका आंसर जरूर बताएं। 23 जनवरी 2024 को कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न देने की घोषणा की गई है। ये दोस्तों बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री थे और 50वें भारत रत्न से लाल कृष्ण आडवाणी जी को सम्मानित करने की घोषणा की गई है।